नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं लाइव सिटीज़। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ऋषि किशोर, ये मेडिवर्सल हॉस्पिटल में नेफ्रोलॉजिस्ट है। स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में।
हाँ, धन्यवाद।
आज हम सर से जानने की कोशिश करते हैं कि किडनी कैंसर क्यों होती है।
किडनी कैंसर एक तेज़ी से बढ़ती हुई बीमारी है। किडनी कैंसर बेसिकली एज में होती है, जनरली सिक्सटी इयर्स के बाद इस तरह की किडनी कैंसर होती है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो किडनी कैंसर के कॉज हैं वो है स्मोकिंग, टोबैको एंड अत्यधिक प्रोटीन का सेवन करना, और कुछ जेनेटिक कॉज होते हैं जिसमें कि किडनी कैंसर होती है। तो डेफिनेटली किडनी कैंसर एक काफ़ी मतलब इनिशियल स्टेज में अगर इसको स्क्रीन करके बचाया जा सकता है, अदरवाइज अगर किडनी कैंसर फैलता है तो फिर दिक्कत होती है एंड इससे पेशेंट की लाइफ को भी खतरा होती है।
किडनी कैंसर कब होता है ताकि हम लोग ध्यान दे सकें?
जनरली किडनी कैंसर के पेशेंट में कुछ सिम्टम हो सकते हैं और अगर वो सिम्टम को इनिशियली देखा जाए और उस पर तुरंत मतलब इन्वेस्टिगेशन होता है तब इसको मतलब आप अर्ली डायग्नोज कर सकते हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सिम्टम है वो पेशाब में लालिमा होना या पेशाब में लाल रक्त का कण होना। तो अगर किसी को हिमेचूरिया या इट मीन्स कि लाल रंग का पेशाब हो रहा है तो डेफिनेटली उनको इवोल्यूशन होना चाहिए। और किडनी कैंसर में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सिम्टम है जिसको अर्ली डायग्नोज कर सकते हैं वो है हिमेचूरिया, लाल रंग, लाल रक्त का कण आना पेशाब में।
अगर हम बात करते हैं कि यूरिन की, तो यूरिन डिस्चार्ज में इससे क्या समस्या होती है?
यूरिन डिस्चार्ज जनरली कैंसर जो पेशेंट होते हैं अगर वो किडनी के में कैंसर होती है तो यूरिन में जो प्रॉब्लम आता है वो है लाल रक्त का कण आना, जिसके कारण पेशाब का रंग लाल होता है। कभी-कभी इसके पेशाब जो होता है ब्लैडर में पेशाब में रुकावट आती है क्लॉट के कारण, तो पेशाब रुकने के कारण नीचे एब्डोमेन में काफ़ी पेन होता है, या फिर पेशाब संबंधित इन्फेक्शन की चांस होते हैं, या फिर पेशाब पूरी तरह से रुक जाती हैं। तो पेशाब में तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, पेशाब में लाल रक्त कण आना जिसके कारण पेशाब पूरी तरह से लाल होना, पेशाब में रुकावट होना, या पेशाब पूरी तरह से क्लॉट होने के कारण ब्लैडर में पेशाब में रिटेंशन हो जाना। ये तीन इंपॉर्टेंट सिम्टम है जिससे कि हमें किडनी के बारे में इवैल्यूएट करना चाहिए। और ये किडनी का इवैल्यूएशन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो अल्ट्रासाउंड, रूटीन यूरिन और सीटी है।
क्या किडनी कैंसर जेनेटिक हो सकता है?
हाँ, डेफिनेटली किडनी कैंसर जेनेटिक होते हैं एंड मोस्ट ऑफ टाइम कुछ कुछ जेनेटिक डिजीज होते हैं, कुछ सिंड्रोमिक डिजीज होते हैं जिसमें कि एक खास एज के बाद किडनी के कैंसर के रूप में डेवलप होते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जैसे कुछ डिजीज होते हैं वॉन हिपल लैंडो सिंड्रोम होते हैं, ट्यूबरस स्क्लेरोसिस होते हैं, कभी-कभी पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज में भी कैंसर के चांस होते हैं। तो डेफिनेटली ये सिंड्रोमिक होते हैं और फैमिलियर हो सकते हैं।
जब किसी को किडनी कैंसर हो जाए तो क्या ट्रांसप्लांट कराने की ज़रूरत है या फिर वो दवाइयों से ठीक किया जा सकता है?
किडनी में कैंसर और ट्रांसप्लांट का कोई ऐसा रिलेशन नहीं है। ट्रांसप्लांट तब करते हैं जब किडनी फेल हो जाते हैं, और अगर किसी को किडनी, एक किडनी में कैंसर है तो उसका बेस्ट उपाय है कि या तो रिसेक्शन, किडनी कैंसर का मोस्ट इंपॉर्टेंट सर्जिकल उपाय होता है, जिस पार्ट में कैंसर है उस पार्ट को निकाल दिया जाए, जैसे पार्शियल नेफ्रेक्टोमी है या फिर कंप्लीट नेफ्रेक्टोमी है। तो डेफिनेटली अगर दो में से अगर एक किडनी भी अगर पूरी तरह से स्वस्थ है तो पेशेंट को कोई दिक्कत नहीं। मान लीजिए एक पेशेंट है जिनका एक किडनी में कैंसर है और उसका सर्जरी होने के बाद उस किडनी कैंसर वाले किडनी को निकाल दिया जाता है, तो अगर वो दूसरा किडनी पूरी तरह से काम करते रहता है तो वो नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं, उसमें उनको ट्रांसप्लांट की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मेलिग्नेंसी और ट्रांसप्लांट में रिलेशन नहीं है। बट अगर किसी का है कि दोनों किडनी में कुछ है और कुछ जेनेटिक मेलिग्नेंसी है, तो इसमें देखा जाता है कि पेशेंट का लाइफ स्पैन क्या है। अगर पेशेंट किडनी फेलियर भी है कैंसर के साथ, अगर उनका लाइफ स्पैन दो साल से ज़्यादा है तब हम लोग ट्रांसप्लांट के बारे में सोच सकते हैं। एंड इवन ट्रांसप्लांट होने के पहले ये सुनिश्चित हो जाना चाहिए कि ट्रांसप्लांट के पहले पेशेंट का जो बीमारी है वो रिमिशन में है, मतलब सुसुप्त स्टेज में है, उसमें कोई कैंसर, कोई खतरा तुरंत नहीं दिखना चाहिए।
जैसा कि आपने बताया कि एक किडनी अगर निकाला जा सकता है, तो अगर कोई मरीज़ जो है एक किडनी के सहारे अगर जिंदा है तो उसे क्या-क्या सतर्कता बरतने की ज़रूरत है?
हाँ, डेफिनेटली ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जब भी ट्रांसप्लांट होता है तो एक डोनर होता है, जिसमें मतलब डोनर मतलब वो अपना एक किडनी देता है, जैसे माँ बेटा को दिया या किसी तरह। तो जो डोनर होते हैं वो अब उनका एक ही किडनी रहता है, तो उनमें कुछ सतर्कता डेफिनेटली है, जैसे कि उन्हें बहुत हैवी वर्क नहीं करना चाहिए या भारी सामान नहीं उठाना चाहिए। सेकंड है कि उन्हें हर छः महीना या एक साल में अपनी किडनी की जांच करके देख लेनी चाहिए कि किडनी सही है कि नहीं। कुछ अगर पेशाब में कुछ इन्फेक्शन जैसा महसूस होता है तो उसमें तुरंत उनको investigation and evolution and treatment करके देखना चाहिए। एंड इन सब के साथ साथ कुछ खाने पीने में जो होती है कि नमक की ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, रेगुलर फिटनेस के लिए थोड़ा एक्सरसाइज होना चाहिए, मॉर्निंग वॉक इस तरह, एंड बीपी ये सब कंट्रोल होना चाहिए। तो नियमित रूप से ये सब विधि है जिसके थ्रू डोनर बिल्कुल फिट एंड हमेशा के लिए स्वस्थ रह सकते हैं।
Thank you doctor.
Thank you.
तो फिलहाल के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।